हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? बच्चों, आज इस लेक्चर में हम शुरू करने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर के सॉल्यूशंस। जैसे अपने पास में जो ओल्ड क्वेश्चंस पेपर है जो अभी हो चुके हैं, उनके सॉल्यूशंस हम अभी यहाँ पर बनाना शुरू कर रहे हैं। तो अभी हम ये क्यों शुरू कर रहे हैं, तो आप जैसे सभी को पता है कि अगर कोई स्टेट बोर्ड की एग्ज़ाम दे रहा है और देना चाह रहा है, तो अगर वो चाहता है कि उसकी स्टडी अच्छे से हो जाए, उसका परसेंटेज अच्छा बने और उसको पेपर का पैटर्न समझ में आए, तो उसको previous year question paper solve करना ज़रूरी है। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको सॉल्व करना ज़रूरी है। आपको समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन पेपर फॉर्मेट कैसे आता है, क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, और ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि इसमें से कुछ क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं। ठीक है, तो अगर आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। इसीलिए हम अब यहाँ से ये जो सीरीज शुरू कर रहे हैं, क्योंकि अपने पास जो टाइम लिमिट है, टाइम बचा हुआ है, बहुत ही कम टाइम है। इस टाइम में हमें क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन बनाने हैं, किस तरीके से पेपर का सॉल्व सॉल्यूशन बनाया जाता है, किस तरीके से पेपर सॉल्व किया जाता है, तो ये सारी चीज़ें सीखना आप लोगों को ज़रूरत है। तो आप लोग यहाँ से अभी जो हम लेक्चर शुरू करने वाले हैं, ये लेक्चर्स को आप अच्छे से देखिएगा, कोई भी लेक्चर को मिस मत कीजिएगा, स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। सभी चीज़ों का अच्छे से सॉल्यूशन बनाकर देखना, नोट्स प्रॉपर बनाना, और किसी को कोई भी प्रॉब्लम होता है तो वो मुझे बिल्कुल बता सकते हैं। मैं अब यहाँ से आप लोगों के लिए स्पेशल टाइम निकालने वाला हूँ, यानी मैं आप लोगों को जो सॉल्यूशन बता रहा हूँ, इसके अलावा भी मैं एक डाउट क्लास रखूंगा जो टीचमिंट प्लस यूट्यूब पर रहेगी, जिसके अंदर हम डाउट सॉल्व करेंगे। यानी अगर आपको कोई भी एग्जाम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आता है, कुछ भी अगर आपको पूछना रहा, तो आप वहां पर आप डायरेक्ट जाकर माइक ऑन करके आप मुझसे पूछ सकते हो। और आपको अगर उसकी आईडी नहीं मिली है तो आप आईडी के लिए मुझे कांटेक्ट कीजिए। मेरा नंबर आप लोगों के पास में है ही ऑलरेडी, और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने अपना नंबर दे रखा हूँ, वो नंबर ले लीजिए। और वहाँ से अगर किसी को मेरा नंबर नहीं मिल रहा है तो मैं नंबर एक बार यहाँ लिख देता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए सारी चीज़ें उसको पहले ही क्लियर हो जाए। Nine six two three five seven one nine four five ये मेरा नंबर है, आप इसको अपने पास सेव कीजिए और मुझे एक व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए अगर आपको नोट्स चाहिए या फिर आपको इसका सॉल्यूशन बनाना किस तरीके से है, कैसे सॉल्यूशन बनाना है ये चाहिए, तो आप मुझे ज़रूर कांटेक्ट कीजिएगा। तो अभी हम यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं, अब सॉल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया हूँ, डाउट सेशन के अंदर अपने जो भी डाउट रहेंगे आप वहाँ पर बिल्कुल रख सकते हैं। माइक की फैसिलिटी रहेगी वहाँ पर, अगर आप माइक ऑन करके पूछना चाहें तो भी पूछ सकते हैं। तो रोज़ाना रोज़ाना मीन्स जब भी मैं अपने व्हाट्सअप के स्टेटस पर डाउट सेशन का रखूँगा स्टेटस, आप उस डाउट सेशन में ज़रूर जुड़िए, आप लोगों को उसमें बहुत फ़ायदा होगा। अगर एग्जाम से रिलेटेड आपको कोई भी क्यूरी है तो आप उसमें वो क्लियर कर सकेंगे।
चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। तो बच्चों जैसे मैंने आप लोगों को बताया हूँ, अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं ट्वेल्थ Physics का पेपर सॉल्यूशन, जिसमें हम स्टार्टिंग कर रहे हैं फरवरी 2022 से। ठीक है, तो हम यहाँ पर बात करेंगे इसके। सबसे पहले आप लोगों को, जैसे मैंने इससे पहले भी फॉर्मेट बताया था, फॉर्मेट किस तरीके से है पेपर का, आप लोगों को मैंने ऐसे पहले भी बताया था कि जो पेपर फॉर्मेट है उसके अंदर अपने चार सेक्शन है। चार सेक्शन में से सेक्शन ए जो है, सेक्शन ए के अंदर अपने को दो सवाल है, सवाल नंबर एक और सवाल नंबर दो। सवाल नंबर एक के अंदर अपने को दस एमसीक्यूज रहेंगे और दस के दस एमसीक्यूज को सबके सब कंपलसरी रहेंगे। टोटल जो एमसीक्यूज है यहाँ पर दस एमसीक्यूज, उनको दस मार्क है, यानी हर एमसीक्यू को हम कह सकते हैं कि यहाँ पर एक मार्क रहेगा ही रहेगा, यानी एक मार्क का ये एमसीक्यू है आपको। अब चलिए पढ़ते हैं, देखते हैं क्या बोला है अपने को इस सवाल के अंदर। तो बोला है मुंदरजा ज़ैल सवालात के सही जवाबात चुनकर लिखिए। मतलब ये एमसीक्यूज टाइप का अपना क्वेश्चन है, जिसमें बोला है हरकियात का पहला कानून दर्ज ज़ैल की बिका पर यानी कंजर्वेशन से मुतालिक है। अब कौन से यहाँ पर चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन बनेगा जो अपने हरकियात का जो पहला कानून यानी थर्मोडायनामिक्स का फर्स्ट लॉ जो है उसके रिलेटेड है, यहाँ पर उससे ताल्लुक रखता है। तो देखिए यहाँ पर हमने थर्म पहले सबसे पहले तो अपने को ये पता होना चाहिए कि थर्मोडायनामिक का फर्स्ट लॉ है कौन सा, पहला कानून है क्या। तो सभी को पता है इस बारे में, थर्मोडायनामिक्स में हमने पढ़ा है, मैं इधर बता रहा हूँ क्योंकि मैं एक्सप्लेनेशन के साथ में बताऊंगा, ऐसा नहीं कि बस सवाल पढ़ा और डायरेक्ट ऑप्शन टिक कर दिया और आगे बढ़ गया, मैं ऐसे नहीं करूंगा। मैं आप लोगों को उसके समझाऊंगा भी, एक्सप्लेनेशन भी दूंगा क्यों हम उस चीज को टिक कर रहे हैं, क्योंकि अगर ऐसा पता रहेगा तो ही आप आगे भी एग्जाम्पल सॉल्व कर पाओगे। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया हूँ इसका हम पहला आंसर बनाते हैं। तो देखिए थर्मोडायनामिक्स का फर्स्ट लॉ क्या होता है, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देता हूँ। ऐसे मान लीजिए कि आपके पास में इस तरीके से कंटेनर है, कंटेनर के अंदर आपने क्या किया है, पानी रखा है, ठीक है, पानी है या कुछ भी हो सकता है। आपने इसको क्या किया, हीट सप्लाई किया, यानी आप क्या हरारत दे रहे हो, हरारत को हम क्यू से जाहिर कर रहे हैं। तो ये जो हरारत इसके अंदर जा रही है, तो ये हरारत के वजह से हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि इस बर्तन के अंदर, इस बर्तन के अंदर दूध है, मिल्क, ओके। अभी हम यहाँ पर इसको हरारत दे रहे हैं, तो हरारत की वजह से इसके अंदर क्या होगा, पहले एक एनर्जी जमा होना शुरू होगी। जाहिर सी बात है, दूध को जब आप हीट दोगे, हरारत दोगे, तो वो गर्म होना शुरू होगा। तो पहले तो क्या होगा, वो गर्म होना शुरू होगा। गर्म होना शुरू हो रहा है मतलब उसके पास में एक एनर्जी आ रही है। वो जो एनर्जी उसके पास में आ रही है वो कौन सी एनर्जी है, तो उसे हम कहते हैं उसकी अंदरूनी तवानाई, जिसको हम सिंबल डेल्टा यू से जाहिर करते हैं। तो पहले तो दूध गर्म होना शुरू हुआ, मतलब उसके पास में एक एनर्जी है तभी तो गर्म हुआ।
एनर्जी उसने बाहर की लिया कि एनर्जी के बारे में हमें क्या पता है, एनर्जी के बारे में हमें एक लॉ पता है, energy neither created nor be destroyed. तो यहाँ पर ये जो हीट एनर्जी इसने लिया है वो हीट एनर्जी लेकर इसने क्या किया, जब दूध गर्म हो गया, बाद में दूध क्या होगा, फिर गर्म होने के बाद आप एक्सपेरिमेंट डेली लाइफ में करते ही रहते हो कि दूध क्या होगा, फिर तपना शुरू हो जाएगा, यानी ऊपर जाना शुरू होगा, उसका वॉल्यूम क्या होगा, चेंज होगा। तो वॉल्यूम चेंज होगा मतलब दूध मान लीजिए इस लेयर से हो सकता है कि यहाँ तक क्या आ गया, मतलब अपनी सतह से यहाँ पर आ गया, इस जगह पर आ गया, यानी कुछ फासला इसने कवर किया, डिस्टेंस तय किया। तो इसने क्या किया, कुछ वर्क डन यहाँ पर किया, जिसको मैं डब्ल्यू से जाहिर कर रहा हूँ। मतलब ये दो चीजें मिली अपने को हीट देने के बाद, इसके अंदर दो चीजें देखने को मिली, जिसमें हम इसको थर्मोडायनामिक का फर्स्ट लॉ ऐसे लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये जो मैंने एक्सप्रेशन बनाया हूँ ये किसके लिए एक्सप्रेशन है, अगर आप यहाँ देखोगे तो ये सारी चीजें क्या है, यहाँ पर क्यू क्या है, एनर्जी है, तवानाई है, डेल्टा यू मतलब हीट भी क्या है, एक एनर्जी की फॉर्म है, और डेल्टा यू जो अंदरूनी तवानाई वो तो है ही तवानाई, वर्क डन भी क्या है, वर्क डन भी जो है हम कहते हैं कि वर्क डन भी क्या है, कि एनर्जी की फॉर्म है। यानी जितने भी यहाँ पर आप देख रहे हो सबकी तब ये क्या है, तवानाई की शक्लें है। तवानाई के बारे में हम क्या जानते हैं, तवानाई के बारे में हम ये जानते हैं कि तवानाई जो है वो ना तो बनाई जा सकती है ना उसको फना किया जा सकता है। यानी तवानाई इस हम ऐसे कह सकते हैं energy neither created nor destroyed. Okay, मतलब इसको ना तो बनाया जा सकता है ना खत्म किया जा सकता है। तो क्या होता है फिर, ये एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में तब्दील होते रहती है, एक जगह से दूसरे फॉर्म में तब्दील होती रहती है। इसका मतलब क्या हुआ कि तवानाई जो है वो कैसे रहेंगी, हमेशा एक ही जैसी रहेंगी। यानी क्या बोल सकते हैं हम इसके बका के कानून के ताल्लुक से कि तवानाई यानी एनर्जी जो रहती है वो कंजर्व रहती है। तो हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि यहाँ पर जो ऑप्शंस दिख रहे हैं अपने को, उनमें से कौन सा ऑप्शन हम यहाँ पर लगा सकते हैं, तो इसका आंसर जो बनेगा बच्चों वो होगा बी। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो गया है अपना, मैं यहाँ पर रेड पेन से टिक करता हूँ जो आंसर हमारा बन रहा है, तो इसका जो आंसर बनेगा वो होगा बी। तो मैंने यहाँ पर आपको सिर्फ अगर चाहता तो मैं ऐसे भी कह देता था नंबर वन उसका आंसर बी खत्म, ऐसा करके कोई फायदा नहीं होता था। अगर आप एग्जाम में अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता तो फिर आप हल नहीं कर पाते थे उसको, इसलिए मैंने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया हुआ आपको सारी चीज़ों का, तो समझ में आया होगा उम्मीद करता हूँ। तो ये था हमारा पहला सवाल। अब हम बढ़ते हैं दूसरे सवाल की तरफ, और दूसरा सवाल क्या है, दूसरा सवाल भी देखते हैं। तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं ये रफ कर देता हूँ और हम बढ़ रहे हैं दूसरे सवाल की तरफ। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया आप लोगों ने, ओके। तो ये रहा अपना सेकंड क्वेश्चन जिसमें हमें बोला है आ, सवाल नंबर एक का ही दूसरा हमारा ये सवाल है, पहला लिखा हुआ है यहाँ पे, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा MCQ जो कि ये भी अपना एक मार्क के लिए ही है। ओके, इसमें क्या बोला है अपने को, मुतबादिल बरकी रौ यानी जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं अल्टरनेटिंग करंट के एक मुकम्मल चक्र यानी साइकिल के लिए औसत कीमत कितनी होगी। औसत आई जीरो जो है यहाँ पर बरकी रो आजम पीक की कीमत होती है, आई जीरो से हम दिखाते हैं, यानी मैक्सिमम जो होती है ना इसका आजम कीमत जो होंगी उसको हम पीक वैल्यू कहते हैं इंग्लिश में। तो अपने को बोला है इसका जो औसत कहाँ दिया है, औसत कीमत कितनी होगी, सिफर, I zero by two, I zero by root two या टू आई जीरो। समझते हैं इस चीज को पहले क्या बोल रहा है अपने को यहाँ पर। देखो अल्टरनेटिंग करंट क्या होता है एक्चुअली, सर्किट अगर आप लोगों को पता होगा, अपने पास में करंट दो टाइप के होते हैं, एक होता है एसी करंट, एक होता है डीसी करंट। डीसी करंट के बारे में हमने ऑलरेडी पहले भी बहुत बार पढ़ रखा है कि डीसी करंट की जो डायरेक्शन होती है ना, एक ही डायरेक्शन में चलता है डीसी करंट। मतलब कह सकते हैं कि डीसी करंट किस तरीके चलता है, ऐसे कह सकते हैं हम इस तरीके से, एक ही डायरेक्शन में। अगर ऐसे चल रहा है तो ऐसे ही चलेगा या फिर ऐसे ही चलेगा इस तरीके से। तो यहाँ पर इस तरीके से हम यहाँ पर कह रहे हैं, यानी या तो इस डायरेक्शन में चलेगा या फिर इस डायरेक्शन में चलेगा। हम यहाँ पर ऐसा कह सकते हैं कि डीसी की डायरेक्शन एक ही तरफ होती है, लेकिन जो एसी होता है ना उसकी एक तरफ डायरेक्शन नहीं होती है। इसकी डायरेक्शन जो हम यहाँ पर ले सकते हैं, ये दो के, मतलब कैसे भी चल सकता है, कैसे भी मीन्स यहाँ पर जिस तरफ से आता है ना उस तरफ से जा भी सकता है। मतलब ऐसे जिस तरफ से आया उसी इस तरफ गया, फिर वापस इसी में से आएगा, इसी तरफ आएगा, फिर वापस इस तरफ जाएगा। इसीलिए इसका जो मोशन होता है ना आगे पीछे आगे, जिस रास्ते से आ रहा है उससे वापस जा रहा है, तो इसीलिए इसको अल्टरनेटिंग कहते हैं। अल्टरनेटिंग इसका नाम किस चीज के ऊपर से पड़ा है या किस चीज के बेस पर हम इसको अल्टरनेटिंग कहते हैं, वो हम कहते हैं इसको इसके ग्राफ की वजह से। अब इसका ग्राफ कैसे आता है, तो अल्टरनेटिंग करंट का जो ग्राफ आता है ना बच्चों, वो इस तरीके से होगा। देखो ऐसा कंटिन्यू इसका ग्राफ अपने को मिलता रहेगा। ये जो है ग्राफ मैंने ले लिया हूँ I is equal to I zero sine theta के लिए, या फिर मैं इसको ऐसे रहने देता हूँ I equal to I zero sine theta, या फिर उसको ऐसे रहने देता हूँ। तो ये जो ग्राफ अपने को मिला है ना, ये अल्टरनेटिंग करंट के लिए है। अब मुकम्मल चक्र बोले तो क्या होगा, मुकम्मल चक्र किसको बोलते हैं? मुकम्मल चक्र बोले तो यहाँ से लेकर जहां से शुरू, देखो मुकम्मल चक्र कैसे निकालेंगे। अब यहाँ से अगर आप देख रहे होंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक के का ग्राफ जो है वो आ, फिर से रिपीट हो रहा है यहाँ पर। अगर आप इसको ऐसे कंटिन्यू करोगे ना आगे, तो आप देख सकते हो कि जो इतना पार्ट है यहाँ से लेके कहाँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक के का पार्ट है, वही इधर भी कंटिन्यू दिख रहा है, फिर से वही इधर भी कंटिन्यू दिखेगा। तो मुकम्मल चक्र जो हुआ है अपना कहाँ से कहाँ तक के हुआ है, फिर यहाँ से यहाँ तक के हुआ है। इसका एक मुकम्मल चक्र यहाँ से यहाँ तक के हो गया। अब मैंने बोला कि बताइए इसका एवरेज वैल्यू क्या होगी। एवरेज वैल्यू कैसे निकालते हैं, एवरेज सभी को निकालना आता है, जिसको हम उर्दू में कहते हैं औसत, इंग्लिश में कहते हैं एवरेज या मीन। दोनों की जमा करेंगे और उनको क्या कर देंगे, डिवाइड करेंगे टू से। जैसे दो नंबर का, यानी मुझे टू का और थ्री का एवरेज वैल्यू निकालना है तो कैसे निकाली जाती है, दो जमा तीन बटे दो बराबर कितना होगा, पाँच बाय दो, आंसर हो जाएगा टू पॉइंट फाइव, यानी दोनों का सेंटर टू पॉइंट फाइव। अब हम यहाँ क्या करने वाले हैं, इसके लिए एवरेज निकालते हैं। तो देखिए ये वाला जो है मैं इसके लिए एवरेज ले लेता हूँ, मैक्सिमम जो वैल्यू है इसकी यहाँ पर है आई जीरो, तो ये जो है ना यहाँ पर हो गया अपना ये आई जीरो, इसकी पीक वैल्यू। नीचे अगर मैं बात करूंगा इसके इधर के पार्ट में, तो यहाँ पर ये जो है नीचे तक की वैल्यू जो है यहाँ पर अपने क्या दिख रही है, माइनस आई जीरो। ओके, तो इधर के लिए आई जीरो है, इधर के लिए माइनस आई जीरो है। मुझे क्या करना है, इन दोनों का मीन लेना है। तो मीन कैसे लिया जाएगा, मीन कैसे लेंगे, जो एवरेज वैल्यू है मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ आई एवरेज, पहले वाला क्या है आई जीरो प्लस इधर वाला क्या है minus I zero upon two I zero, ये जमा में है ये वजह में है, I zero by two, I zero वजा आई जीरो जीरो हो जाएगा ऊपर वाला zero by two, answer is zero. तो इसका मतलब आई और एच की वैल्यू जीरो आ गई। क्या ऐसा आंसर अपने पास में है कहीं? देखो ये रहा ऑप्शन सी, ओ ऑप्शन ए। तो हमारा इसका आंसर क्या बन गया, सिफर बन गया। तो, तो हमारा आंसर जो हो गया वो क्या हो गया, सिफर। क्लियर है सभी को? उम्मीद करता हूँ मैंने जो क्वेश्चन यहाँ पर लिया हो आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा किस तरीके से मैंने इसका सॉल्यूशन बनाया हो। मैंने देखिए यहाँ गड़बड़ नहीं किया हूँ, ऐसा नहीं कि बस क्वेश्चन पढ़ा टिक करके निकल गया, नहीं, मुझे आपको फील दिलवाना था, एक्सप्लेन करके बताना था क्या होता है एक्चुअल में ये, तभी तो हम इसको सॉल्व करेंगे ना। अगर इस टाइप का एग्जाम्पल आया तभी तो आप समझ के उसको टिक कर पाओगे, इसीलिए मैं यहाँ पर ऐसे बताऊँ। बच्चों आप लोग ये जो हमारे लेक्चर चल रहे हैं ना, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर शेयर कीजिए, उनको बोलिए रोज़ाना लेक्चर्स कीजिए, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि आपके साथ में उनका भी फ़ायदा हो जाए, बस ऐसा अपने तक के मत रखिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों को बोलता हूँ आप करते नहीं हो। आप अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, सिर्फ अपने तक के मत रखिए, दूसरों का भी फ़ायदा कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा ये हो गया सेकंड क्वेश्चन, अब हम बढ़ेंगे थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन क्या है देखते हैं। तो ये रहा हमारा question number three. Question number three मतलब क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड MCQ, जिसमें अपने को क्या पूछ रहा है, बैरूनी मुस्तकिल बरकी मैदान में रखे बरकी दो कुतबी कुतबा पर अमल करने वाले गर्दिशा की आज़म कीमत के लिए जाविया होता है। ऑप्शन दिए हैं जीरो, थर्टी, फोर्टी फाइव, नाइन्टी। इसको समझ लेते हैं पहले। सबसे पहले हम यहाँ पर ले लेते हैं बरकी मैदान। देखो यहाँ पर ये कंसेप्ट को आपको समझाना पड़ेगा, पहले आप इसको पहले समझिएगा। सबसे पहले हम मान लेते हैं यहाँ पर कि हमने क्या किया है, एक बरकी मैदान लिया है। ये जो ब्लू लाइंस देख रहे हैं आप, ये है इलेक्ट्रिक फील्ड, बरकी मैदान, जिसकी डायरेक्शन हमने ई, इसको ई बार बोला है, इसको इस डायरेक्शन में हमने लिया है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पर इसके अंदर क्या करेंगे, एक डायपोल रखेंगे, दो कुतबी मेयार असर, जिसको हम सॉरी यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, इसके अंदर एक डायपोल रखेंगे, दो कुतबा। तो वो किस तरीके से हम यहाँ पर रखेंगे, देखो यहाँ पर मैंने इसकी एक्सिस मान लिया, डायपोल की एक्सिस जो है, डायपोल के बारे में आप लोगों को थोड़ा बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। डायपोल जो होता है ना, क्या होता है, सिस्टम यानी दो आ, मसावी और मुखालिफ बरकी बार का एक निज़ाम होता है, जिसमें हम क्या करते हैं, दो चार्ज ऐसे लेते हैं, जैसे मान लो एक बरकी बार माइनस क्यू इधर है, एक बरकी बार प्लस क्यू इधर है, दोनों को क्या किया गया है, कुछ फासले से सेपरेट किया गया है, और ये दोनों का जो सेंटर है उसको ज़ीरो ले लेते हैं। इसकी लेंथ अगर मैं एल ले रहा हूँ तो इसकी भी मैं एल ले लूँगा, यानी यहाँ से यहाँ तक के जो एल लेंथ हो गई इसकी वो टू एल हो जाएगी। इन दोनों का जो हम बरकी म्यार, दो कुतबी बरकी म्यार असर जो है उसको पी से जाहिर करते हैं, जिसकी कीमत हम इस तरीके से लेते हैं बच्चों, क्यू, यानी मैंने इसके जो दो कुतुबी म्यारी असर होगा उसको हम ऐसे लिखाते हैं क्यू इंटू टू एल, ठीक है, ऐसे, या फिर क्यू इंटू टू एल ऐसे भी बोल सकते हो, तो इंटू मैंने लिखा हूँ। वेक्टर फॉर्म में अगर आपको इसको एक्सप्रेस करना है तो आप इसको ऐसे ले सकते हो two L into P bar. चलिए खैर वो तो बाद में हम लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये हो गया अपना, ये जो है नीचे जो आप देख रहे हो क्वांटिटी, इसे कहते हैं दो कुतुबी म्यारी असर। और ये है आपका डायपोल, जिसमें हमने क्या किया माइनस क्यू प्लस क्यू दो ये system of equal and opposite charges है जो हमने इस तरीके से रखा है। अब हम क्या करते हैं, ये डायपोल को उठाकर इस फील्ड में रख देते हैं। ये जो उसका सेंटर है ना, इस सेंटर को हम यहाँ पर समझ रहे हैं। मैंने क्या किया हूँ, इसको ऐसे इस तरीके से यहाँ पर ऐसे रख दिया हूँ। तो ये जो है इसका सेंटर है, इस जगह पर मैं मान लेता हूँ कि एक चार्ज है, इस जगह पर दूसरा चार्ज है, ठीक है। चार्जेस के नाम देते हैं हम। इसको मैंने बोला, ये जो चार्ज है इसको मैंने बोला माइनस क्यू, ठीक है, और ये वाला जो चार्ज है प्लस क्यू, ऐसे ले लेते हैं, ठीक है। ये एक मिनट एक मिनट, ये पॉजिटिव ले लिया मैंने, ये नेगेटिव ले लिया। नेगेटिव चार्ज किसकी तरफ मूव करेगा, पॉजिटिव की तरफ। तो फिर अब क्या करते हैं हम लोग, इसको मैं पॉजिटिव कर देता हूँ, इसको नेगेटिव कर देता हूँ, ठीक है, इसके हिसाब से। अब हमने क्या किया है यहाँ पर system of equal and opposite charge लिया, प्लस क्यू इस जगह पर है, नेगेटिव इस जगह पर है, दोनों के बीच का फासला जो है वो आपको बता दिया हूँ। बच्चों देखो, जब हम इस बरकी बार को इस इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो हमें एक बात पता है कि जो प्लस चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज यानी मुस्बित जो होता है, वो किसकी तरफ अट्रैक्ट करता है, मनफी की तरफ। और जो मनफी होता है वो मुस्बित की तरफ अट्रैक्ट करेगा, यानी पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ, नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ। तो अब यहाँ पर देखो, ये जो सिस्टम है, यानी इधर जो है अगर आपको दिखाई दे रहा होगा तो इधर पॉजिटिव चार्ज है, इधर नेगेटिव चार्ज है। ये जो पॉजिटिव चार्ज है वो क्या करेगा, इसकी तरफ मूव करेगा, और ये जो नेगेटिव चार्ज है इसकी तरफ मूव करेगा। यानी इसके अंदर यहाँ पर क्या आ जाता है, टॉर्क आ जाता है, गर्दिशिया। गर्दिशिया का जो कीमत होती है, ये आप इसके स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं नीचे का रफ कर रहा हूँ, ठीक है, मैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नीचे का रफ कर रहा हूँ। गर्दिशिया जो होता है, जाहिर सी बात है, इसको जब आप इसके अंदर ऐसे रखकर छोड़ोगे, ऐसे रख के छोड़ोगे तो जर करने घूम जाएगा, ऐसे इधर रख के छोड़ोगे जर करने घूमेगा। मतलब क्या है, मैक्सिमम गर्दिशिया निकालना है अपने को। टॉर्क क्या बनेगा, टॉर्क बराबर होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ऐसे भी ले सकते हैं, ठीक है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, या फिर ऐसे में ले लेता हूं इसको डी क्रॉस एफ। अब देखो यहाँ पर हम डी को जो फासला है, डी जो है इसका फासला मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, जिसको मैं कह रहा हूँ फासला कितना है, टू एल है, यहाँ से यहाँ तक का जो फासला है उसको मैंने टू एल मान लिया हूँ थोड़ी देर के लिए, टू एल। फोर्स क्या है अपनी यहाँ बच्चों, फोर्स जो है इसके ऊपर लगने वाली, जो अपने को इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला, ई का फॉर्मूला बताया होता है, एफ बाय क्यू होता है। तो हम यहाँ पर इसको क्या लिख सकते हैं, F is equal to Q E. तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ क्यू ई। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो वैल्यू है इसको इधर ले लेता हूँ, टू एल और ये जो Q है इसको इधर ले लिया मैंने, ठीक है, यानी इनको साथ में ले लिया मैंने और E को अलग कर दिया। तो ये जो है बच्चों यहाँ पर ये क्या दिख सकते हैं हम यहाँ पर कि ये अपने को P मिल गया, ठीक है, और यहाँ पर E मिल रहा है। अगर वेक्टर फॉर्म में भी अगर आप ले लो तो ऐसे मिलेगा, टॉर्क इज इक्वल टू, यानी वेक्टर फॉर्म में लोगे तो torque bar is equal to P cross E bar. बाद में अगर आप इसको मैग्नीट्यूड फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहो या साइन थीटा के फॉर्म में लिखना चाहो तो कैसे लिख सकते हो, P E sine theta. Okay, ये फॉर्मूला हो गया इसका। अब ये फॉर्मूला जो यहाँ पर हमने लिया है, इस फॉर्मूले को जरा देखकर बताओ, इसमें आ, क्या दिखाई दे रहा है अपने को, P दिखाई दे रहा है, E दिखा रहा है, साइन थीटा दिखाई दे रहा है। अब ये जो थीटा आया है इसके अंदर, अभी कहाँ से लाया हूँ मैंने साइन थीटा, ये क्रॉस प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी है, ये वेक्टर्स के अंदर ही क्रॉस प्रोडक्ट होता है जिसके अंदर आता है साइन थीटा, डॉट प्रोडक्ट के अंदर आता है कॉस थीटा। तो अभी हमने यहाँ पर देखा है कि क्रॉस प्रोडक्ट मिला था ना अपने को डेफिनेशन से, तो इसलिए ऐसे में लिखा है। अब यहाँ पर हमें साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कब मिलती है, जब थीटा कितना होना चाहिए, जीरो या नाइन्टी या इनमें से कोई कौन सी वैल्यूज के लिए मैक्सिमम होगा। तो सभी को पता है कि साइन थीटा जो है मैक्सिमम 90 के लिए होता है, यानी वन वैल्यू जो देता है, साइन 90 की वैल्यू वन होती है, साइन 30 की वैल्यू वन बाय टू होती है, उसी तरह साइन 45 की वैल्यू भी वन बाय रूट टू, यानी सब की वैल्यू वन से छोटी आ रही है। तो साइन 90 के लिए ही वन आता है। मैक्सिमम वैल्यू जो मिल रही है कहाँ पर मिल रही है, वन के लिए मिल रही है। मतलब अगर साइन 90 थीटा की वैल्यू अगर 90 आ जाए तो आपको साइन 90 की वैल्यू वन मिल जाएगी, यानी टॉर्क की वैल्यू क्या आ जाएगी, मैक्सिमम आ जाएगी। तो ये टॉर्क जो है मैक्सिमम कब बन रहा है, ये बन रहा है जब आपका थीटा कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। तो थीटा अगर 90 है तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि टॉर्क जो है वो किस तरीके से रहेगा, मैक्सिमम रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ मैं आप लोगों को समझ में आया होगा हमने यहाँ पर ये सारी चीज़ें कैसे ली है, किस तरीके से ली है। तो आज के लेक्चर में तो मैं यहाँ पर इसको खत्म करता हूँ। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आगे इसके MCQs आगे के लूंगा और इसी तरह हम इसको एक एक चीज़ को समझते हुए चलेंगे, कंसेप्ट को समझते हुए चलेंगे। स्टडी करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक। और चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो आपके फ्रेंड्स हैं उनको मेरे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए। आप कोशिश कीजिए इस बार इस मतलब ये दो महीनों के अंदर ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक के मेरा चैनल पहुंच जाए और मेरे सब्सक्राइबर भी बढ़ जाए। स्टडी करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक।